नमस्कार दोस्तो आज के वीडियो में हम अन्बोक्सिंग करने वाले हैं वाइरलेस माइक की जो की एक रिपोर्टर के लिए बहुत ही बैस्ट रहेगा यदि आप यूटूब पर वीडियो बगएरा बनाते हैं तो आपके लिए बैस्ट रहेगा तो इसकी पूरी अन्बोक्स है और रियल्टी बताएंगे वाइरलेस माइक की ठीक है तो चलिए अब हम इसे फटापट से ओपन कर लेते हैं तो यहां पर देख लिए इस प्रकार का यह जो बैनर है जो आप काईडर है वो इस साइड में आया हुए है और पैकिंग भी बहुत ही जबर्दस्त बढ़िया करी है ठीक है तो अब इसको उपन कर लेते हैं आपके सामने ही इसको सिद्ध हम यहां से फट लेंगे तो यहां से हमने इसको फट लिया है वई यह इसका जो एडर बगेरा है इसको हम साइड में रख देते हैं अभी इसको डब्बे को भोलते हैं ठीक है तो इसको हम एक बार फाड लेते हैं और इसके अंदर देखते हैं हमारे सामने क्या निकलता है wireless mic किस परकार का होता है तो यह देखिए दोस्तों हमने इस box को जैसे ही हम open करते हैं तो हमारे सामने एक और अंदर से जो box है वो निकल कर सामने आता है यह देखिए जबरदस्त box चम चमाता होगा box आप देख सकते हो तो यह mic है K9 ठीक है तो इसके अंदर wireless double mic यहाँ पर दिखाए गए है तो live show, interview, vlog, short video के लिए यह mic काम करता है इस side पर देख लेजिए यह vlog, short video, interview और live show तो इस side पर Chinese बगरा में लिखा है wireless mic तो यहाँ पर इसकी packing बहुत ही जबरदस्त है तो चलिए हमें इसकी packing को फाड़ के आपको दिखाते हैं तो देखे जैसे ही हम इसको यहाँ से बाहर निकालते हैं दोस्तो तो इसके अंदर यह कुछ इस परकार का एक box देखने को मिलता है इसके अंदर यहाँ पे आप देख सकते हो यह एक mic दिया गया है ठीक है तो यहाँ से इसका power का बटन यहाँ पे दिया गया है जो आप इस समय देख सकते हो यह देखी यह power का बटन है बकी इस mic को हम साइड में रख देते हैं बाद में बात करेंगे उसके बाद एक mic और मिलता है इंट्रिव बगेरा के लिए यह आप पे जो सामने वाला परशन है उसको आप लगा सकते हैं इसके बाद यह adapter दिया गया है जो कि आपके phone में लगेगा उसके बाद देखते हैं box के अंदर हमें क्या देखने को मिलता है तो उसके बाद यहाँ पे right side पर देखेंगे तो कुछ खास है इसको हम बार निकल लेते हैं फोम बगेरा है उसके बाद यह इसका side charger होगा तो यह देखिए यह इसका charger है side यह रहा इसका charger छोटा सा जोकी है एक side में USB दूसरे side में C port तो यह आँ से charger होगा उसके बाद यह कुछ नहीं और user manual दी गई है किस परकार से use करना है फिलाल इसको हम side में रखेंगे और man cheese की बात करेंगे ठीक है अब यह डबा बिल्कुल खाली हो चुका है और यह इसको भी side में रखते हैं अभी बात करते हम इसके USB की तो यह USB दिया गया है चार्ज करने के लिए इसको भी side में रखते हैं और यह mic ठीक ठाक quality है इसकी देखिए आप screen पर देख रहे होगे तो अब हम क्या करेंगे इसकी testing करने वाले हैं कि वह किस परकार की इसकी आवाज देखने को मिलती है तो अब हम आपके सामने इस mic को लगाएंगे और testing करके दिखाएंगे कि वह किस परकार की इसकी आवाज है अब इसको लगाते हैं तो यह हमने इसके अंदर लगा दिया है ठीक है अब यह इसके अंदर लगने के बुद देखिए यहाँ पर यह light दी लिए है अब यह connected है तो फिलाल आप देख सकते हो कि जो mic हमने अंबोक्स किया है उसकी यह आवाज है किस परकार की लग रही है आप एक बड़ बताईए क्योंकि हमाएं वीडियो बनाते हैं वक्त हमें सुनाई नहीं दे रही है इसके बाद दूसरा माइक को मूज करके देखते हैं दोनों को एक साथ कनेक्ट करके देखते हैं यह देखे दूसरा वाड़ा भी यहाँ पे रेड लाइट पोन हो गई यानि की ग्रीन लाइट पोन हो चुकी है अब देखिए किस परकार की आवाज आ रही है एक बार कुमेंट करके बताईएगा ठीक है तो यह था नॉर्मल सा माइक ठीक है अब बारी आठीज बेश की प्राइज की बात करें तो यह माइक हमें जो है पड़ा है लग बग लग वह एक हजार क्या स्थ एक हजार एक सो उन से टुप है ठीक है तो यह आप पर अमेच ओन या फिलिप कार्ट से ले सकते हो तो फिल आले की आवाज की स्वेकार की लग रही हो आप लीगा और यह माइक है आपको कैसा लगा इस माइक को आप एजी भी पोटर है जो इसका के तौर पर भी यूज कर सकती है तो इसको आप यूज कर सकते हो तो फिल आले यह थी अगज इस माइक की इसका चार्टिंग टाइमिंग बता दे आपको की लग बग यह 8 गंटे गाज बाग चल गाज जाएगा अगे आपका यह फुल चार्ज होता है तो तो दोस्तों आज की वीडियों फिल आलत नहीं कैसे लग आपको यह माइक जिरूर बताई कमेंट करके धन्यवाद जाहिए इंद्वन्दे मातरम इरामरावली